मुच्छल मीडिया पर आज कल फेस आप चलेंज काफी ट्रेंड कर रहा है लोग इस आप के जरीए ये देख रहे हैं कि कुछ सालों के बाद आखिरकारों कैसे दिखेंगे ये तो हुआ सोशल मीडिया का फेस आप चलेंज लेकिन आज हम मुच्छल फंड में भी फेस आप चलेंज ही लेकर आए हैं जो आपके लिए फायदे मन्द साबित होगा जी हाँ आज से 30 साल के बाद आखिरकार आप कैसे दिखेंगे ये आपके नियंतरण में कम ही है लेकिन 30 साल के बाद एक चिंता मुख जीवन बिताने की तैयारी करना पूरी तरहां से केवल आप ही के हाथ में है तो म्यूचिल फंड के फेस आप चालेंज में आज हम इसी पर बात करने वाले हैं कि आखिरकार 30 साल के बाद निवेश करने के लिए आखिरकार आपकी स्ट्राटेजी क्या होनी चाहिए और किस तरहां के फंड से आपका भुड़ापा सुरक्षत होगा और 30 साल में कितनी बदलेगी आपकी पूर्टफोलियो की तस्वी ये बताने के लिए हमारे साथ एक खास महवान भी जुड़ गए है हमारे साथ एटिका वेल्ट एड्वाइजर्स के सर्टिफाइड फानेंशल प्लानर निकिल को ठारी जुड़े है निकिल जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका धन्यवाद तो शुरूबे हम इस दिल्चस्प चर्चा की शुरुआत तो करेंगे लेकिन उससे पहले अपने दर्शकों को बता देते हैं अगर आप भी अपने कुछ सवाल निकिल जी से पूछना चाहते हैं तो तरीका बेहद आसान है इस वक्त हमारा ये शो हमारे ट्विटर पेज पर और फेस्बुक पेज पर लाइव है आपको हमरे पेजिस पर जाना है और कॉमेंट सेक्शन में जाकर अपने सवाल टाइप करने हैं और हम कोशुश करेंगे कि अगले आदे घंटे में आपके ज्यादा से ज्यादा सवालों को शो में शामिल कर पाएं तो निकिल जी आज हम बात कर रहे हैं यानि कि 30 साल के बाद हमारा पॉर्टफोलियो कैसा होगा हमारा निवेश जो है वो कितना ग्रो कर जाएगा लेकिन इसके लिए सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि चुकि हम इतने लंबे समय की बात कर रहे हैं तो ऐसे में हमें किन-किन बातों का खायाल रखना चाहिए जब हम निवेश करें देखिए सबसे पहले तो जब आप लंबी अवदी का निवेश कर रहे हो तो आपको पता है कि आपको एक पॉर्टफोलियो को नियमत रूप से आपको रिव्यू करना चाहिए ऐसा नहीं है कि हमने आज पैसा डाल दिया और फिर हमें तीस साल तक हम उसको देखे नहीं तो आपको नियमत रूप से रिव्यू करना चाहिए पर रिव्यू का मतलब यह नहीं कि हम हर साल उसको बदले नहीं एक साल में ऊंडावां कर रहा था इसको बेच कि दूसरे को खरी दे रिव्यू का मतलब यह नहीं तो रिव्यू का मतलब होता है कि जिस अधार पर आपने वह हम फंड लिया है जिस अधार पर आपको आपने वह बूस्टाओक लिया चाहिए इंवेश्मेंट में सबसे मैथ्वपूल चीज होती है कि आपका पेशन्स होना चाहिए तो लंबी अब्दी का जब नजरिया होता है तो आपको बहुत ज्यादा पेशन्स रखना पड़ेगा और अगर आप अच्छा पेशन्स रखना अपका अच्छा रिटन बन सकत हाथ है तो इसका इंफलेशन पर भी आता है तो अगर आपको मेहंगाई से झी नरी हों deployed में युकटे स्टे अच्छा रिटन दे सकता है डेट और बाकी ऐसेट क्लास से बलकुल तो 30 साल के आज हम बात कर रहे हैं कि आखिरकार 30 साल के लिए आपकी निवेश की स्ट्राटेजी क्या हो म्यूचल पंड का भी यही फेसाप चैलेंज है क्या ऐसे कौन-कौन से लक्षे है जिनको हम इतने लॉंग टिम के साथ जो है जोड सकते हैं रिटार्मेंट तो एक लक्षे हो ही जाता है क्योंकि जो लोग अब यूवा है 30 की उम्र के आज पास है 25-30 साल के है तीस साल के बाद उनका रिटार्मेंट का तो एक लक्षे रहेगा रहेगा है और कौन से ऐसे लक्षे है निकिल जिसके लिए उनको प्लानिंग अभी से शुरू कर देनी चाहिए देखे है तो जैसे यह से पहले अपने का रिटार्मेंट तो जैसी आप ज़से आप Aww आमदनी आपकी स्टार्ट होती है उसी दिन आपकर गोल रिटार्मेंट एक फिक्स हो जाता है और आपको उसके लिए प्लानिंग करनी चाहिए रिटार्मेंट के अलावा और भी बह के लिए नजरिया से आप निवेश कर सकते हो अगर मैं एक्जांपल दो कि जिस दिन मेरी डॉटर का बॉन हुआ था उसी दिन से मैंने उसकी फूचर एजूकेशन के लिए इनवेश करना स्टार्ट कर दिया था तो यह लंबी अवदी का आप एक वो गोल बना सकते हो दूसरा बहुत लोग को होता है कि I want to give back to society तो मुझे कुछ charity करना है और charity मतलब कोई बड़ा charity करना है तो वो भी आप एक लंबी अवदी का गोल मना कि आप नियमेत रूप से इनवेश करके क्योंकि आपके बस तीस सार का टाइम फ्रेम है तो आप एक अच्छा कॉपस क्रेट कर सकत हो मिलकुल दुनियमेत रूप से निवेश करके आप इन लक्षों को असानी से हासल कर सकते हैं जिसमें retirement का लक्षे तो ही है उसके अलावा अगयर आप retirement के बाद घूमना चाहते है एक होलेट होम बनाना चाहते है तो इन लक्षों के लिए भी आपको आज से planning जो है शुरू करना है तो ऐसे में कितना जरूरी हो जाता है कि हम महेंगाई दर का जरूर धियान रखे और इसके अलावा कितनी ये दर होनी चाहिए हमोगाई जैसे मैंने का कि महेंगाई एक बहुत बड़ा चीज है जो आप investment planning करते हो तो आपको महेंगाई को धियान रखना चाहिए तो example के thought पर अगर मैं आपको देता हूँ कि अगर आज कोई खर्चा अगर पचास जा रुपए में होता है और वही अगर आप 30 साल बात करना चाहोगे तो वही approximately उसकी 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 चीज को पाने के लिए आपको तीन लाख रुपए कर्चे करने पड़ेंगे तो आपका जो जो आप 50 जा रुपए आज कर रहे हो तो उस समय तीन लाख रुपए होगा उसकी इसाब से आपने गोल्स के जो आपके आज के इन पर कॉस्ट है उसी का फूचर वैल्यू निकाल सकते हो अगर तीस साल का आप नजरिया लेकर लेकर चल रहे हो तो इस चीज का पो ध्यान रखन तो वह बहतर रहता भी है लेकिन एकुटी में जितना भी हम मुचल वन्स में निवेश करते हैं वह मार्केट से जुड़ा होता है तो निखिल जी अगर 30 साल के बात करें तो आपको क्या लगता है कि मार्केट कम इजास क्या रहने वाला है क्योंकि आपकी महाई कम होजाती है आपके तो आपके अर्निंग स्टॉरिश से कम हो जाते हैं और एपकी रिटरंज कम हो जाते हैं पड़ अगर में 30 साल का फिर भी नजहीं के चले हुँ इंडियन माकेट में तो हो सकता है कि अगले 5 से 10 साल में fid 23% 500 attract कमा सकते on के आप 10 से बेनिफिट है एक तो अभी हम डेवलपिंग नेशन है तो हमें डेवलप होने में तो टाइम लगेगा और इंडिया में काफी सारी चीज का अभी आज शॉट फॉल है इंफ्रस्रेक्टर्चर भी लें तो वहां पर भी शॉट फॉल है ग्रोथ ऑपरचुंटी इंडिया काफी पंदर भी साल बाद आपका जो रिटर्न एक्सपेक्टेशन होगा वो भी दिरे दे कम हो जाएगा क्योंकि आपके महंगाई कम हो जाएगी तो जो आज महंगाई 5-6% के बात कर रहे हैं हो सकता है कि वह आज से 10-15 साल बाद वो महंगाई 4-5% हो जाए तो आपको अगर 10% भ रिटर्न एक्सपेक्ट किया जा सकता है कियर अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन स्पीच में हमार साथ एक कॉलर जुड़ गए हैं उनके पास पहले चलते हैं प्रशांत चतुरवेदी हमार साथ जुड़े हैं प्रशांत चतुरवेदी जी बहुत-बहुत स्व प्रशांत चीर से जी जो है अमारा संपर्ट नहीं हो पारा लेकिन इन्हों ने अपना सवाल जो हमें इमेल के जरी भी भेजा हुआ है तो वो मैं निखिल जी आपको बता देती बताते हैं कि इनके उम्र जो है वो पचास साल है और तीन साल से म्यूचल पंज में निवेश क की है ऐसे मैं यह जानना चाहते हैं कि इनके पॉर्टफोलियों में कुछ बदलाव की जरूरत है या नहीं है इनके पॉर्टफोलियों में शामिल फंद्स में आपको बता देती हूं जिसमें फ्रांक्लें इंडिया ब्लूचिप फंड है साथ में ABSL एक्विटी एड्वांटेज रिलाइन स्मॉल कैप SBI मेगनम ग्लोबल और सुंद्रम मिद्काप फंड साथ ही एक्सस ब्लूचिप है और यूटिय एक्विटी फंड भी है तो आप क्या सला देना चाहेंगे प्रशान ची को देखिए आपकी पॉर्ट्फियो में साथ से आठ फंड है तो मैं कहूंगा कि आपकी जो फंड की नंबर फंड है वो तीन से चार फंड में आप निवेश कर सकते हो वो एक अच्छा पॉर्ट्फियो रहेगा डाइवस्टिपिकेशन के साब से जैसे आपकी कुछ फंड है जैसे एकसे ब्लूचिप फंड है उसको आप बने रही है यूटिए एकुटी फंड है वो एक मल्टी कैप फंड है तो उसमें आप बने रह सकते हैं फिर आपका जो मिड़न स्मॉल कैप है उसको आप कंसलोर करके एक फंड में निवेश कर सकते हैं तो आप रिलाइन स्मॉल करते हैं तो मैं कहूंगा कि balance advantage fund जो equity debt में allocation करता है एक large cap fund एक आपका multi cap fund और एक mid and small cap fund काफी रहेगा आपके portfolio के diversification के साब से तो आप इनी fund में बने रही और बाकी fund को मर्ज करके existing fund में आप निवेश कीजिए क्योंकि आप बहुत ज़्यादा fund अपने portfolio में लेते हैं तो और diversification हो जाता है और आपके manage करना काफी difficult हो जाता है और आप इसको track नहीं कर पाते हों मैं कहूंगा इसको consider करके 3-4 fund में निवेश कीजिए और उसमें आप बने रही तो प्रशान जी जैसा कि अभी काहा निखिल जी ने कि आपके over diversification जो है portfolio में इस वक्त हो रही है इसलिए बहतर यह रहेगा कि 3-4 funds के अपने portfolio में रखें तो यह आपके लिए बहतर रहेगा क्योंकि से review करना जो है आपके लिए काफी आसान हो जाएगा क्या एक कॉलर और और वह हमार साथ जुड़ गए है सुनील तीवारी हमार साथ जुड़े है Mumbai से सुनील जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका जी बिजन कंदर और हमारी हूआ कि वजय की बाूप पालिए हमारी है ऑी जुड़े है वाजुड़े हैं आपके बिजनील अजुड़े है which is a Reliance Equity Hybrid Fund for 2000. So my request is just, I have a query that I want to create a purpose of one year for my daughter's education, one year for her marriage, and one year for retirement, which is for three years. I'm a big fan of G-Business, always been very supportive. I learn a lot from G-Business Mutual Fund shows. Always I see the Mutual Fund shows through YouTube. So thank you for all support and help. Thank you very much. So how will you give me Nikhil Ji, Sunil Ji, which you want to see in your portfolio of your portfolio? And you have told me that you are investing in 11,000 rupees. Sunil Ji, I will say that the portfolio of five funds are, but the two-three funds are one category of funds. such as the India Equity Fund or a Excess Blue Chief Fund. It is a last category. So those are the ones that you have to do one fund. Instead of two funds, they are made in India. So they are made in the last case fund. And you can continue to the excess Blue Chief Fund. If you have a pure value fund, you are in the mid-cap category. But more biased to mid-cap. है तो इसमें वालटीटी ज्यादा होगी पर उसमें आप बने रह सकते हैं अलेंटी इमर्जिंग बिसनस फंड एक आपका स्मॉल कैप फंड है तो वह आपका अगेंड जैसे मैं लंबी होगी होगी लेकि आप उसमें निवेश कीजिए और उसमें बने रह सकते हैं और और लाइंस एक्कुटी हाबिट फंड है तो वह भी आपके लिए वैसे एक बैलेंस फंड पूर्फ्लों में रख सकते हैं तो मैं कहां अगर आपको चार फंड रखने हैं तो आप मेरे में हो अभी आप ऐसाइपी बढ़ा सकते हो तो आप ऐसाइपी बढ़ाते रहे हो और इनी फंड में एक्जिस्टिंग फंड में एड करते रहे हैं निखिल जी आखिर कर 30 साल के लिए अगर हम जब निवेश करना चाहिए चुकि बहुत लंबा समय हो जाता है तो ऐसे में हमारे न आपकी लाइशल काफी अच्छी रह सकती है अगर वही आप अगर आप एक ध्यान नहीं रखते हो और एक्साइज अक्साइज नहीं करते हो तो आपका और बॉड़ी में कुछ-कुछ प्रावलम आ सकती है तो वैसे ही मैं कहूंगा कि जब एक्साइस करना थोड़ा सा ठीफ करना थे हो धोड़ाते हो तो अगर आपको और अतिम को सारी में वैसे साथ गुना होता है तो मैने का डिफरेंस देखे बहूत बड़ा डिफरेंस होता है अगर लंबी अबधी के होता है जैसे access करना initial trade में काफी difficult होता है वैसे equity market में initial trade में validity होगी market उपर जाएंगे नीचे जाएंगे पड़ क्योंकि आपका नजरिया 30 साल का है और आपको 30 साल के हिसाब से आपको निवेश करना है और आपका return differential जो होगा एक तरफ आपका portfolio 30 गुना है और एक तरफ आपका portfolio 8 गुना है तो बहुत बड़ा difference होता है तो मैं कहूंगा कि आपका major portfolio जो आपका होना चाहिए वह equity as an asset class में होना चाहिए और कुछ पैसा आपका debt में होना चाहिए जो आपको portfolio stability दे और जैसे जैसे आप अपने goal के करीब आते हो जब आप पचीस साल आपके investment का हो जाता है तो आप अपना asset allocation debt or equity में accordingly change कर सकते हो कि आपका पैसा थोड़ा थोड़ा debt में जा सकता है equity से debt में जा सकता है क्योंकि आप अपने goal के करीब हो पर मैं कहूंगा नियमित आप starting में आपका portfolio more biased towards equity होना चाहिए क्योंकि equity आपको लंबी अबदी में काफी अच्छा portfolio return दे सकता है तो और कुछ पैसा starting में debt में होना चाहिए और फिर आप अपना debt और equity का allocation आप debt में बढ़ाते रहिए equity में कम करते रहिएगा तो यह आपको नज़र रखना चाहिए short term volatility आपको घबराना नहीं चाहिए और नियमित रुप से निवेश करते रहना चाहिए प्रकुल तो नियमित तोर से आप निवेश करते रहिए तब ही आप इचल फ्रंट का face आप challenge पूरी तरह से कर पाएंगे क्योंकि 30 साल के लिए अगर आप निवेश करना चाह रहे हैं तो equity से बहतर आपको return कोई नहीं दे सकता है क्योंकि market का जोखे मुठाने की शमता जो है इतने लंबे समय में काफी जादा हो जाती है इसलिए हम निवेश को को बार-बार कहते हैं कि long term में equity जो है आपके लिए सबसे सही सौधा साबित भी होता है खेर एक सवाल और शामिल कर लेते हैं जो हमारे ये 30 साल वले challenge से ही जुड़ा हुआ है राहुल शर्मा का ये बताते हैं कि mutual funds में ये 40,000 रुपाई का निवेश कर रहे हैं और 30 साल के बाद के लिए इनकी retirement की planning है जिसके लिए ने 4 करोड रुपाई चाहिए घर के लिए ने 20 साल के बाद 2 करोड रुपाई चाहिए बेटी की पड़ाई के लिए भी 20 साल के बाद 1 करोड का इंका लक्षे और बेटे की शादी के लिए 25 साल के बाद 1 करोड रुपाई चाहिए NPS में बताते हैं 50,000 रुपए का निवेश है और 29 साल तक जो है वो बताते हैं कि निवेश करते भी रहेंगे EPF में 20,000 रुपए प्रती महीना जारे हैं और 15 साल तक इसे जारी रखेंगे EPF में बताते हैं अब तक निवेश के जो इनके वेल्यू है वो करीब 15,000,000 रुपए हो चुकी और साथ ही 15 साल के लिए SIP जो है आगे और करना चाहते हैं और 30 साल तक जो है इसी निवेश में बने भी रहेंगे तो मौझूदा निवेश से जानना चाहते हैं कि इनके लक्षे हासिल हो पाएंगे या नहीं इनके पोर्टफोलियो में शामिल फंद्स में मैं आपको बता देती हूँ जिसमें HDFC Small Cap, L&T Mid Cap, UTI Nifty Index Fund साथ में मेरा asset emerging blue chick और UTI Nifty Index 50 Index Fund भी शामिल है तो क्या सला देंगे आप राहूल को देखे पहले तो उनका पोर्टफोलियो में काफी सारे पैसिफ फंद है जैसे UTI Nifty Index है, UTI Nifty 50 है यह सही है कि 30 साल में आपका passive fund काफी बड़ा allocation हो जाएगा आपका और पोर्फोलियो का बट इनिशली मैं भी कहूंगा कि अभी आप अपना portfolio इतना tilted passive fund में मत कीजिए क्योंकि अभी इंडिन मार्केट में active fund अच्छे परफॉर्म कर सकते हैं passive management को अगर मैं तीन से पांच साल का निजरे लेके चलूं तो तो अपना portfolio को आपको allocation थोड़ा निवेश करना पड़ेगा अगर मैं 12 परसंट का return expectation करता हूं तो आप 12,000 रुपए से हर महीने आप निवेश करते हो तो आपका जो लक्षय हो चार क्रोड का अचीव हो सकता है जो दूसरा जो आपने गोल बूला कि आपकी घर खरीदना है आपको 2 क्रोड का तो उसके लिए आपको क्योंकि आपको time frame आपका कम है वो आपको 20 साल में करना है तो आपको 20,000 रुपए निवेश करना पड़ेगा फिर आपने जो बच्चों की पढ़ाई के लिए कहा कि आपको एक करोड एक करोड रुपए चेहेंगे आसे 20 साल बाद 30 साल बाद उसके लिए आपको 15,000 रुपए हर महीने निवेश करना पड़ेगा तो और आपको जो निवेश की राशी होगी वह आज के लगपक आपको 37,000 रुपीज आपको निवेश करना पड़ेगा पर मैं कहूंगा कि आप सारे गोल्स को एक साथ में मत देखिए आप पैसाथ आप रिटायमेंट का गोल क है जाना चाहिए और हरुन हिसारिया जो है वो सबसे पहले यह जाना चाहते हैं कि आपके फेवरेट लाज केप म्यूशल पंड कौन से है अगर मैं लंबी अब्दी का बात करूं तो मैं मोर बाइस टोर्ट लाज इन मिटकेप में रहूंगा इस कंपार लाज के बढ़ा प् और बाकी आपकी केटेगरीज के कौन-कौन से विवरेट वंड में मिटकेप हो गया स्मॉल केप हो गया या मल्टिकेप हो गया जैसे मैंने कहा कि लाज केप से बाइस मैं लाज इन मिटकेप में रहूंगा तो लाज इन मिटकेप में आप फोटर्ट इकुटी ऑपरशिस प मार्केट में भी रहेगा और क्योंकि अगर आप यंग हो और आपका लंबा अब दी है तो मैं कहूंगा आपका कुछ पैसा मिड़न स्मॉल कैप फंड पे रहना चाहिए क्योंकि अगर स्मॉल कैप फंड में वह अग्सर्काइब आप अब हो आप अपका प्रेंग तो मैं कहूंगा आप आपका पोट्फियों का बना होना चाहिए आपका 20-25% पैसा लाज इन मिड कैप और 25% मिल्टी कैप में होना चाहिए और कुछ पैसा आपका में 20-25% आलोकेशिंग कर सकते हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया निकेल जी हमारे से जुनने के लिए और हमारे दर्शकों को ये बताने के लिए आखिरकार की mutual fund के इस फेलिज के लिए वो अपने आपको कैसे तैयार कर सकते हैं और कैसे अपने portfolio बना सकते हैं अगले 30 सालों के लिए तो आज के लिए mutual fund हेल्फ लाइन में इतिना ही लिकली बिजनस पर खभरों को स्लसला आगे भी चारी रहेगा